Hey students, welcome back, welcome again. So आज बच्चों हम लोग बात करने जा रहे हैं ANEUPLOIDY पे। सो, जैसा कि हम सभी जानते हैं कि ANEUPLOIDY is basically abnormal number of chromosomes. So कभी भी अगर आपको कोई ANEUPLOIDY का केस आप पढ़ रहे हो, कोई भी एग्जाम्पल पढ़ रहे हो, तो उसमें आपको क्या देखने को मिलेगा, क्रोमोसोम नंबर क्या रहेगा आपका, एबनॉर्मल रहेगा। अब इसके दो केसेस होते हैं या इसको दो तरीके से क्लासीफाई किया जा सकता है, एक है ट्राइसोमी और एक है मोनोसोमी। सो ट्राइसोमी में हमारे पास क्या होगा, एक क्रोमोसोम बढ़ जाएगा पेयर में, और इन जनरल ये किसमें होता है सर, ये मेल्स में देखा जाता है। दूसरी बात हमारे पास है मोनोसोमी, इसमें क्या होगा, एक क्रोमोसोम मिसिंग होगा फ्रॉम द पेयर। सो जो पेयर में दो क्रोमोसोम्स होते हैं दैट विल बिकम वन। तो ये हमारे होता है ANEUPLOIDY। We have trisomy and monosomy. Trisomy में हमारे पास चार एग्जाम्पल्स हैं, Down syndrome, Patau syndrome, Edward syndrome and Klinefelter syndrome. Next हमारे पास जो मोनोसोमी है that is very important. Mono word की मीनिंग भी वन होती है और हमारे पास जो एग्जाम्पल है हमारे सिलेबस में वो भी एक है, दैट इज टर्नर सिंड्रोम। अब इसमें पांचों में आप कहीं पे कोई कंफ्यूजन ना कर दें, इसके लिए हमारे पास एक बड़ी ही सिंपल सी ट्रिक है। देखिए ट्राइसोमी को अगर आपको कभी भी याद करने में दिक्कत आ रही है, आपको नई केसेस याद आ रहे हैं, तो आप ट्रिक याद कर लीजिए। क्या है, three dude pamper Eric in line, यानी कि तीन बंदे थे जो एरिक को लाइन में पैम्पर कर रहे थे। अब देखिए इससे क्या निकालना है, थ्री का मतलब क्या होता है हमारे पास, थ्री का मतलब होता है ट्राई, तो यानी कि थ्री से हमें क्या पता चला कि बात हो रही है किसकी, ट्राइसोमी की। ड्यूड के अगर आप डी को कंसिडर करोगे तो फिर आपको आइडिया लग जाएगा डाउन सिंड्रोम का। और जो नेक्स्ट वर्ड है याद रखिएगा यू, यू को अगर आप अल्फाबेटिकल ऑर्डर में देखेंगे तो यू हमारा ट्वेंटी फर्स्ट वर्ड होता है और ये हमारा ट्वेंटी फर्स्ट क्रोमोसोम पे ही अल्टरेशन होता है। तो फिर समझ में आ गया ना आपको कि ड्यूड में से डी यू कंसिडर कर लिया। नेक्स्ट हमारे पास पैम्पर है। देखिए पैम्पर के पी ए से क्या पता चलने वाला है कि पटाउ सिंड्रोम की बात हो रही है, और उसके बाद जो अल्फाबेट है वो क्या है, एम, और एम को अगर आप कंसिडर करेंगे तो हमारा ये अल्फाबेटिकली थर्टीन नंबर पे आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है एडवर्ड सिंड्रोम, और इधर अगर आप देखेंगे तो एरिक लिखा हुआ है, ई से एडवर्ड, और आर हमारा जो होगा वो एटीन को कंसिडर कर देगा, यानी कि अगर आपको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में याद है कि कौन सा अल्फाबेट किस नंबर पे आएगा तो आपको इधर क्रोमोसोम भी याद हो जाएंगे इसी ट्रिक से। फिर हमारे पास है इन लाइन, लाइन में से आपको क्लियरली पता चल जाएगा क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम की बात हो रही है। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम में अगर आप देखेंगे तो मेल्स में एक एक्स क्रोमोसोम एडिशनल पाया जाएगा। तो बड़ा सिंपल है, three dude pamper Eric in line, Down, Patau, Edward, Klinefelter syndrome, तीनों के तीनों, चारों के चारों एक्चुअली कवर हो गए हैं along with their chromosome number twenty one, thirteen, eighteen, and X chromosome. हाँ, 21 के लिए यू है हमारे पास, 13 के लिए हमारे पास एम है और 18 के लिए हमारे पास एरिक का आर है। अब इधर आते हैं, अगर मोनोसोमी की बात करी जाए, टर्नर सिंड्रोम है, जनरली फीमेल्स में देखा गया है ये। एक्स ओ इसका एक रिप्रेजेंटेशन है कि जो हमारा दूसरा एक्स था वो क्या हो गया, मिसिंग। तो भैया इसके लिए बड़ा सिंपल सा ट्रिक है, आयरन मोटर। यहाँ हम आयरन को केमिस्ट्री की भाषा में क्या कहते हैं, एफ ई। तो एफ ई मोटर, एफ ई से क्या पता चला सर, फीमेल। मोटर के एमओ से आपको क्या पता चला, मोनोसोमी। और टर से आपको क्या पता चल रहा है, Turner syndrome. So F E motor से आपको क्या पता चल गया, आयरन मोटर से फीमेल्स में होगा Turner syndrome, monosomy. So I hope you love this. अगर आपको ऐसी क्रेजी ट्रिक्स, क्रेजी वीडियोस और देखनी है तो एक बार ज़रूर विजिट करें हमारे चैनल की प्लेलिस्ट को। I hope you love it. Thank you for watching.